इस्राइली पीम नितन यहूँ पर आए दिन मुसीबतों का पहाड तूट रहा है जहां हर गुजरते दिन गाजा यूद से इस्राइल के लिए बुरी खबर सामने आ रही है वहीं अब फिर से दावा किया जाने लगा है कि इस्राइली पीम को 7 अक्तूबर 2023 के हमले की पहले से जानकारी थी कई सुरक्षा रिपोर्ट्स ने नितन यहूँ के सामने ऐसी अशंकर जताई थी कि इस्राइल पर किसी भी वक्त हमला हो सकता है मगर अब आरोप लगाया जा रहा है कि इस्राइली पीम ने इन सभी अलर्ट को नजरंदास भिया बीते दिनों इस्राइल के विपक्षी दल के निता यायर लैपिड ने इस्राइली पीम को घिरते वे दावा किया था कि संभावित हमले की जानकारी होने के बाद भी नितन यहू ने कोई कदम नहीं उठाया था इसके बाद से इस्राइल में पीम नितन यहू के खिलाफ अवाज उठनी शुरू हो गई अब इस विवाद में शिन बैट परमुक रोनेन बार भी कूद गए हैं जिन्नोंने हमास के संभावित हमलों का अलर्ट देने की बात धोराते हुए इस्राइली पीम को कट घरे में ला दिया है रोनेन बार ने बताया कि जुलाई 2023 में इस्राइली पीम को चितामनी दी थी कि जब तक देश को चलाने के तरीके में कुछ बदलाव नहीं किया जाता तब तक इस्राइल के बविश्य में युद लबक निश्चित रुख से होगा अब एक इस्राइली मीडिया ने अपनी रिपोर्ट में हिरान कर देने वाला दावा किया है जिसके तहत 23 जुलाई 2023 को नेतनियाउ सरकार की और से नियाईक सुधार कानून के पक्षमे वोटिंग से पहले पी-म के साथ एक बैठक की थी जिसमें उन्होंने नेतनियाउ को अलर्ट किया था कि इस विवात्सपत कानून और इससे इसराईली समाज में होने वाले विवाजन का फायदा दुश्मन ताकते उठा सकती है इसराईल के दुश्मनों ने अपने देश की कमजोरी देखी है और इसलिए उन्हें किसी भी वक्त हमला करने का मोका मिल गया है इससे इसराईल एक बड़े युद में फस सकता है दावा है कि इसराईली पीम की ओर से चेतावनी को नजर अंदास करने और खासा तूल ना देने पर शिन बेट पर मुक ने पूर्व इसराईली पीम और विपक्षी नेता लैपिट को भी ये चेतावनी जारी की थी दावा किया जा रहा है कि बीते दिनों लैपिट के इसराईली पीम पर लगाए गए आरोपो में भी शिन बेट के अलर्ट की चाप देखी गई थी जिने लगातार इसराईली पीम ने कोई खास मैतू नहीं दिया था रिपोर्ट में कहा गया कि रोनेन बार निश्चित थे कि इसराईल जूत की और बढ़ रहा है हमास के साथ यूत की तुन्ना में वै या तो उत्तर में हिजवुला से युक का जिकर कर रहे थे या वेस्ट बेंग में बरते नए परतिरोप की और इशारा कर रहे थे इसराईल के विपक्षी नेता के लगाया रोपू की तरह इसराईली पीम ने शिन बैट पर मुख के दावों को भी खारिज किया अपने स्टेंड पर बरकरार रहते हुए इसराईली परदान मंत्री कारयाले ने पीम नेतनियाओ पर लगे सबी आरोपों को सीरे सनकारते हुए कहा कि नेतनियाओ को गाज़ा में यूद के बारे में कोई जानकारी नहीं मिली थी ना ही एक महीने पहले और ना ही 7 अक्तूबर से एक घंटे पहले प्रोटोकोल इसे साबित करते हैं